Hello student, welcome to Coherent English Classes. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कमर। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Coherent English Classes और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के ट्वेल्थ की जो किताब है Rainbow Part-2, उसके chapter number 1 Indian Civilization Culture का पैराग्राफ नंबर 11 से लेकर पैराग्राफ नंबर 15 तक का लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे और इसके वर्ड मीनिंग को भी देखने की कोशिश करेंगे। बहुत ही अच्छा जो है ये वीडियो बनने वाली है, तो बने रहे इस वीडियो के अंत तक। आइए स्टार्ट करते हैं पैराग्राफ नंबर 11 से लेकर। What is modern civilization? आधुनिक सभ्यता क्या है? It is worship of material, ये संसाधन की पूजा है, यानी कि जो वेस्टर्न सभ्यता है वो सभ्यता क्या चीज़ है? संसाधन जो है आपके अंदर जो रुपया पैसा है, धन दौलत है, उसकी पूजा है। It is worship of brute in us, ये जो है हमारे अंदर ब्रूट का मतलब होता है जो निर्दयीता जो होती है, मतलब जो जालिम जो रवैया है उसको कहते हैं। तो ये जो है वर्शिप यानी कि ये जो है सो पूजा है किस चीज़ का? हमारे अंदर जो भाव सुनता है, जो इंसानियत जो ख़त्म हो जाती है, भाव की सुनता यानी कि भाव की कमी जिसके अंदर जिसको कहते हैं, तो हमारे अंदर जो भाव सुनता है उसकी पूजा है। मतलब कि जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, पिछली वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था कि जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो क्या है, लूट खसोट और लालच को बढ़ावा देती है, जबकि भारतीय जो सभ्यता है वो क्या करती है, वो हमारे अंदर जो नैतिकता की जो भावना है उसको बढ़ाती है। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि, अ, Coherent English Classes Indian Civilization का जो है सो, अ, प्लेलिस्ट दिया हुआ है, उस प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पे आपको सारी वीडियो जो है मिल जाएगी। एक एक करके आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आगे चलते हैं। It is unadulterated, unadulterated का मतलब होता है कंप्लीट, तो it is unadulterated materialism, materialism ये पूर्णतः भौतिकवाद है। यानी कि भौतिकवाद किसको कहते हैं? भौतिकवाद माने भौतिक मतलब कि जो संसाधन है हमारे अंदर, धन दौलत रुपया पैसा घर मकान जो जायदाद जो होता है उसको कहते हैं। तो ये सारी चीज़ की क्या चीज़ है? ये भौतिकवाद है। ये जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है, जो कि पश्चिमी सभ्यता की जो सिविलाइजेशन है, आधुनिक जो सिविलाइजेशन है सभ्यता है, वो क्या करती है, इस सब चीज़ को बढ़ावा करती है, इस पे जो है अपना समय खर्च करती है। The modern civilization is nothing, और जो आधुनिक सभ्यता है वो कुछ भी नहीं है। If it does not think that every step of Trump, Trump देखते हैं डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप मतलब ट्रंप का मतलब होता है जीत, विजेता जो होता है उसको कहते हैं, ठीक है। तो ट्रंप का मतलब क्या हो गया, जीत। तो if, if it does not think at every step of the triumph of material civilization, अगर ये भौतिक सभ्यता की जीत के हर चरण के बारे में नहीं सोचती, यानी कि जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो क्या करती है, वो जो है सो भौतिकवाद को बढ़ावा देती है, लेकिन भारतीय सभ्यता क्या होती है, नैतिकता को बढ़ावा देती है। समझ में आ गया। और साथ में यहाँ पे आपको जो है ये प्रोनाउंसिएशन भी दिया हुआ है। अगर आप नए हैं और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि एक हम लोग की किताब होती है जिसका नाम है Rainbow Snapshot Part-2, जो Coherent English Classes की तरफ से निकलती है, जिसका जानकारी आप इस नंबर पे nine zero six five eight two nine eight six two पे ले सकते हैं। इसके अंदर पूरा जो लाइन बाय लाइन ट्रांसलेटर, ट्रांसलेशन जो है, जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दिया जा रहा है, उस तरह पूरा ट्रांसलेशन रहता है। और साथ में जो है इसके अंदर उच्चारण भी दिया हुआ है। जैसे देखिए what is modern civilization, तो यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा what is modern civilization. तो इस तरह से क्या होता है कि देखिए सबसे बड़ी जो कमी होती है हमारे अंदर कि हम लोग क्या करते हैं, बस जो है समझ लेते हैं। देखिए लैंग्वेज समझने की चीज़ नहीं होती है, लैंग्वेज जो पढ़ने की चीज़ होती है। जब तक जबान नहीं खोलिएगा क्या लगता है कि आपको इस तरह से आप बोल पाइएगा, और आपके अंदर जो इंग्लिश की जो डर है, जो घबराहट है, इंग्लिश के प्रति जो एक उदासीनता है, वो ख़त्म हो पाएगी? कभी ज़िंदगी में नहीं ख़त्म हो गई। आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ इस किताब को ज़रूर परचेज कीजिए। इसके अंदर पूरा प्रोनाउंसिएशन भी है और उच्चारण भी दिया हुआ है। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि आप धीरे-धीरे ही सही, एक एक पैराग्राफ ही सही, लेकिन जो है अगर पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो एक ऐसा समय आएगा दो महीना, चार महीना, पाँच महीने में कि आप आराम से पूरी कॉन्सेप्ट भी आपकी क्लियर हो जाएगी और साथ में जो है आपकी जो, अ, स्पोकन जो स्पीड है वो भी बढ़ेगी। तो धीरे धीरे ही कोई स्टार्ट होता है, कोई माँ के पेट से सीख के नहीं आता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, चार सौ रुपये इस किताब का दाम है, पाँच सौ बत्तीस पेज की किताब है, जिसके अंदर पूरा चैप्टर Indian Civilization And Culture का जैसे हुआ तो पूरा चैप्टर का जो है आपको ट्रांसलेशन रहता है, प्रोनाउंसिएशन रहता है, क्वेश्चन आंसर हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट करके दिया हुआ रहता है। उसके बाद जो है वर्ड मीनिंग जो है इसके अंदर रहेगा आपको, उसके बाद आपका जो है, अ, ऑब्जेक्टिव इसके अंदर रहेगा, उसके बाद जो आपकी समरी रहेगी वो भी हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट की रहेगी, यानी कि पूरा सॉल्यूशन इसके अंदर दिया हुआ है जस्ट फॉर फोर हंड्रेड रुपीज़। किताब का दाम तीन सौ रुपया है, सत्तर रुपया पोस्टेज चार्ज होता है जो हम भेजते हैं, तो इसी में इंक्लूड है, इसी चार सौ रुपये में आपको इंक्लूड रहती है। इससे सस्ता और आसान आपको कहीं नहीं मिलेगा, आप कहीं भी जाके ढूंढ लीजिए, आपको इस तरह की किताब आपको नहीं मिलेगी। अगर टीचर हैं तब भी, आप स्टूडेंट हैं तब भी, अगर टीचर हैं तो आप हमसे ज़रूर जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं nine zero six five eight two nine eight six two पर, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको पूरा कंप्लीट जो है हम लोग एक पैकेज बनाए हुए जो टीचर्स के लिए भी है और स्टूडेंट के लिए भी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, अगला पैराग्राफ को देखते हैं। Paragraph number twelve, it is perhaps unnecessary, या शायद अनावश्यक है, मतलब कि इसकी आवश्यकता नहीं है। If not useless to weigh, weigh का मतलब क्या होता है? कंपेयर करना, वे का मतलब कि तौलना, तो कंपेयर करना तौलना दोनों एक ही होता है ना। तो it is useless to weigh the merits of two civilization, यानी कि जो दो सिविलाइजेशन है, दो सभ्यता है, कौन कौन, एक वेस्टर्न सभ्यता मतलब पश्चिम देश की जो सभ्यता है वो, और जो भारतीय सभ्यता है वो, उसका कंपेयर करना, उसकी तुलना करना, ये जो है अनावश्यक है, इसकी ज़रूरत ही नहीं है। अगर ऐसा नहीं है तो ये बेकार है। क्यों? क्योंकि it is likely that, ये प्रतीत होता है कि जब आप उस दोनों सप्ताह को जब मिलिए, दोनों सप्ताह के बारे में पढ़िएगा तो ये आपको प्रतीत हो जाएगा, ये आपको मालूम हो जाएगा the western has evolved a civilization suited to its climate and surrounding, कि पश्चिमी देश के जो सब लोग हैं उसने जो पश्चिमी सप्ताह ने ऐसी सप्ताह विकसित की है उस, उस देश के लोग कि जो उनके जलवायु और परिवेश के अनुकूल है, यानी उस सप्ताह के अनुकूल है। एंड सिमिलरली, और ठीक उसी तरह we have a civilization suited to our condition, और हमारी सप्ताह है जो हमारी परिस्थितियों के अनुकूल है। And both are good in their own respective sphere, और ये दोनों अपने अपने क्षेत्र में अच्छे हैं।
कहने का मतलब ये है, देखिए वेस्टर्न सप्ताह में आप देखते होंगे कि जो है कोट पैंट टाई लगाकर लोग जो है बाहर निकलते हैं, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, उसका कॉपी करके इंडिया के अंदर भी हम लोग जो है टाई कोट और जो, अ, सूट वगैरह हम लोग पहन के निकलते हैं। अब देखिए ध्यान दीजिए, जो वेस्टर्न सप्ताह है, जो पश्चिम देश की सप्ताह है, वहाँ की जो जलवायु है वो ठंडी है, तो वहाँ पे लोग कोट पहनना उसकी मजबूरी है, टाई लगाना उसकी मजबूरी है ताकि गले को बंद कर सके। लेकिन भारतीय जो सप्ताह है, यहाँ की जो जलवायु है वो गर्म है, अगर हम यहाँ पे कोट पहनेंगे तो हम जो है पसीने से तरबतर हो जाएँगे। तो कहने का मतलब ये है कि हम उसकी तो कंपेयर उसका तो उसकी उसको जो है सो हम लोग अपने आपस में उसकी जो है सप्ताह को हम लोग तो ढाल लेते हैं, लेकिन असल में ये सप्ताह की उसकी जो पहनावा है वो हमारी जो भारतीय जो ज़मीन है उसके ऊपर जो है ये नहीं चलने वाला है, क्योंकि दोनों की जो जलवायु है या उसका जो परिवेश है, रहन सहन है, वो अलग-अलग है। तो वेस्टर्न सप्ताह वेस्टर्न लोगों के लिए, जो पश्चिमी देश के लोग हैं उसके लिए सही है, और भारतीय सप्ताह भारतीय लोगों के लिए सही है। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। Uh, paragraph number 13. The distinguishing characteristic of modern civilization is an indefinite multiplicity of human want. आधुनिक सभ्यता में विशेष अंतर मानवीय इच्छा की एक अनिश्चित बहुगुणता है। The characteristic of ancient civilization, ancient का मतलब जो पुरानी सभ्यता है यानी कि भारतीय सभ्यता है उसको कहते हैं। The characteristic, characteristic का मतलब क्या होता है, विशेषता जो होता है उसको कहते हैं। The characteristic of ancient civilization is an imperative restriction upon and restricting regulating of this want. प्राचीन सभ्यता की विशेषता इन प्रतिबंधों पे, रिस्ट्रिक्शन का मतलब होता है प्रतिबंध, तो इस प्रतिबंधों पे एक अनिवार्य प्रतिबंध है और सख्त विनियमन है। द मॉडर्न और western instableness arise really from the wants of living faith in future state and there, therefore also in divinity. आधुनिक या पश्चिमी अस्थिरतापन, इनस्टेबल, स्टेबल का मतलब क्या हो, स्थिर होना, और इनस्टेबल का मतलब क्या हुआ, अस्थिर। तो इनस्टेबलनेस का मतलब क्या हुआ, अस्थिरतापन की उत्पत्ति वास्तव में उस समय उत्पन्न होती है जब भविष्य में भी रहने की चाहत हो और देवलोक की भी चाहत हो, यानी कि लोक भी मिल जाए और परलोक भी मिल जाए, मतलब कि दुनिया के अंदर भी लूट खसोट कर ले और मरने के बाद जो है क्या है, जन्नत भी मिल जाए या स्वर्ग भी मिल जाए। तो दोनों की जो लालसा होती है, दीन भी चाहते हो और दुनिया भी चाहते हो। दीन का मतलब होता है वही जो दुनिया जो होता है, मतलब यहाँ की जो दुनिया है उसको कहते हैं। दीन का मतलब मरने के बाद का जो स्वर्ग जो होता है उसको चाह कहते हैं। तो अगर दीन और दुनिया दोनों चाहते हैं तो ऐसा तो हो नहीं सकता है। या तो आप दीन ले लीजिए, मतलब कि आप अपनी जो है सो ये जो दुनिया है उसको ले लीजिए, या फिर जो है स्वर्ग में अपनी जगह बनाइए। The restraint of ancient और ईस्टर्न सिविलाइजेशन arise from belief. प्राचीन या पूर्वी सभ्यता का संयम एक विश्वास से उत्पन्न होता है। Often in spirit of our self in future state and existence of divine power, भविष्य की चिंता को छोड़कर खुद को परलोक की चिंता में लीन कर लेना। यानी हमारे अंदर क्या होता है, हमारी जो सभ्यता है उसके अंदर क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं कि आने वाले समय के बारे में हम लोग चिंता नहीं करते। हम लोग क्या करते हैं, डिवाइन, डिवाइन का मतलब क्या होता है, डिवाइन का मतलब होता है जो परलोक यानी जो स्वरलोक है उसकी चिंता में हम लोग लीन होते हैं। यानी हमारे सप्ताह के अंदर जो है धर्म पर जो है ज़्यादा जोर दिया जाता है, लेकिन जो वेस्टर्न सप्ताह होती है उसके अंदर क्या होता है, वो जो है भौतिकवाद पे जो है ज़्यादा ध्यान देता है। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। Paragraph number 14, some of immediate and brilliant result of modern invention, आधुनिक आविष्कारों के कुछ तत्काल और शानदार पर, परिणाम। इन्वेंशन का मतलब क्या हुआ? इन्वेंशन का मतलब हुआ आविष्कार, ठीक है। ब्रिलियंट का मतलब क्या हुआ? शानदार, ठीक है। और रिजल्ट का मतलब क्या हुआ? परिणाम। Are too maddening to resist, लाजवाब कर देने वाला। टू मैडनिंग टू रेसिस्ट का मतलब क्या हुआ? लाजवाब कर देने वाला, मतलब कि उसके, उसको जब देखेंगे तो उसकी चमक इतनी रहेगी कि आप उसके सामने लाचार हो जाएंगे, आपको जवाब कुछ नहीं आएगा, ठीक है। But I have no manner to doubt that the victory of man lies in the resistance, लेकिन मुझे कोई संदेह नहीं इस बात की कि आदमी की जो जीत है या आदमी की जो विजय है वो संघर्ष में है, यानी वो इंसान जो संघर्ष नहीं करेगा वो विजय नहीं हो पाएगा। We are in danger of bartering away the permanent good for momentary pleasure, हम अस्थायी हित का सौदा जो है क्षण भर की, मोमेंट्री प्लेजर, मोमेंट का मतलब होता है क्षण भर और प्लेजर का मतलब होता है खुश, खुशी। तो हम जो है अस्थायी हित जो है, जो कि हमेशा जो हमारी खुशी रह सकती है, उसका सौदा हम लोग क्या कर रहे हैं, वो जो है क्षण भर के आनंद के साथ करने की कोशिश करते हैं। बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम पहले क्या होता था कि आप जो है चावल दीजिए हम गेहूं देंगे आपको, तो ये बार्टर सिस्टम से बाट, बार्टरिंग, बार्टरिंग का मतलब क्या हुआ, मतलब कि, अ, सौदा करना। समझ में आ गया? आगे चलते हैं, पंद्रह पैराग्राफ नंबर को देखते हैं। Just as in the West they have made wonderful discoveries in thing material, फिर गांधी जी कहते हैं कि जिस तरह पश्चिमियों ने अद्भुत वस्तुओं की खोज की है, similar Hinduism has made still more marvellous. Marvellous का मतलब क्या हुआ? मार्वलस का मतलब होता है बहुत ही अद्भुत। मार्वलस, मार्वलस का मतलब क्या हुआ? अद्भुत। तो जिस तरह वेस्टर्न सभ्यता ने दुनियावी चीज़ की खोज की है, यानी कि जो दुनिया की चीज़ की खोज की है, दुनिया में सुख आराम और जो सा-, अ, सुख को बढ़ाने के लिए जो अपनी जो संपन्नता या लग्जरी जो होती है, भौतिकवाद को बढ़ाने की जो खोज की है सामान की, उसी तरह जो है हिंदुइज्म मतलब जो हिंदू धर्म है, हैज़ मेड, उसने जो है, अ, किया है still more marvellous discoveries in things of religion of spirit of soul. और हिंदू धर्म ने क्या किया है, उसने जो है धर्म के विकास, धर्म, धर्म, मतलब हिंदू धर्म ने क्या किया है, धर्म, आध्यात्मिकता और अंतरात्मा के क्षेत्र में बहुत ही अद्भुत सिद्धि प्राप्त की है। यानी कि वो उसने दुनियावी चीज़ पर जो है खोजबीन किया है, उसको जो है, अ, पाने की कोशिश की है, लेकिन हिंदू धर्म ने क्या किया है, उसने जो है धर्म को जो है अपने पर अपने ज़िंदगी में उतारने की कोशिश की है, अंतरात्मा को जो है बढ़ाने की कोशिश की है, आध्यात्मिक आध्यात्मिकता जो है अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश की है। तो इस तरह से जो है पैराग्राफ नंबर ग्यारह से लेकर पैराग्राफ नंबर पंद्रह तक का हमने लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट किया। अब इसके वर्ड मीनिंग को भी देख लेते हैं। ये वर्ड मीनिंग को आप एक कॉपी बना लीजिए और इस कॉपी में लिखना, राइट डाउन करना स्टार्ट कीजिए, या फिर आप जो है किताब जो है रेनबो स्नैपशॉट, इस किताब को जरूर परचेज कीजिए, क्योंकि इसमें प्रोनाउंसिएशन भी है, क्वेश्चन आंसर, समरी, ऑब्जेक्टिव सब है। तो इससे फ़ायदा आपको ये होगा कि आप आसानी से जो है घर पर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। देखिए अनएडल्ट्रेड, अनएडल्ट्रेड यहाँ प्रोनाउंसिएशन भी दिया हुआ है, पूर्णतः। अनएडल्ट्रेड का मतलब क्या हुआ, पूर्णतः। ट्रम्प, ट्रम्प का मतलब क्या होता है, जीत। ट्रम्प, ट्रा, देखिए ट्रम्प हम लोग बोलते हैं, लेकिन इसका जो सही प्रोनाउंसिएशन क्या है, ट्रायम्फ, ट्रायम्फ, ट्रायम्फ। तो ट्रायम्फ का मतलब क्या होता है, जीत। अननेसेसरी का मतलब होता है अनावश्यक। टू वे, वे का मतलब बोल दिया मैंने आपको कि तुलना करना, तौलना उसको कहते हैं। तो टू वे का मतलब होता है क्या, तुलना करना। सराउंडिंग्स मतलब जो परिवेश है, हमारे जो आसपास का जो परिवेश है उसको कहते हैं सराउंडिंग्स। उसके बाद देखिए रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टिव स्फीयर, यहाँ लिखा हुआ है रिस्पेक्टिव स्फीयर। स्फीयर्स का मतलब क्या हुआ, अपने अपने क्षेत्र में, जो जिसका जो क्षेत्र है, जो इलाका है उसके क्षेत्र के अंदर। डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टरिस्टिक, डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टरिस्टिक मतलब विशेष अंतर। देखिए इस तरह से प्रोनाउंसिएशन रहेगा, कहीं पे जाने की जरूरत है आपको नहीं है, आप टीचर हैं, आपके लिए भी बेहतरीन है। इससे क्या होता है, प्रोनाउंसिएशन इंप्रूव होती है। इससे बेहतरीन किताब आपको कहीं नहीं मिलेगी। जो किताब है या तो यहाँ से कॉपी किया गया है, हम लोग की कोचिंग क्लासेस की जो किताब है रेनबो से, और देखिए कॉपी किया वाला में परेशानी क्या होता है, उसमें ये होता है इतनी गलती होती है कि तंग हो जाते हैं, परेशान हो जाइएगा आप। और प्रोनाउंसिएशन कहीं भी कोई भी किताब में नहीं दिया गया है। मल्टीप्लिसिटी का मतलब क्या होता है, बहुगुणता। रेगुलेटिंग का मतलब क्या होता है, विनियमन। उसके बाद देखिए इनस्टेबलनेस, इनस्टेबलनेस का मतलब होता है अस्थिरतापन। रिस्ट्रेन का मतलब होता है संयम। इमीडिएट का मतलब होता है तत्काल। टू मैडनिंग टू रेसिस्ट का मतलब होता है लाजवाब कर देने वाला। रेसिस्टेंस का मतलब होता है संघर्ष। मोमेंट्री प्लेजर का मतलब क्या होता है, क्षण भर का जो आनंद होता है उसको कहते हैं। वंडरफुल मतलब अद्भुत। आप हमारी कोहेरेंट इंग्लिश क्लासेस की ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो है वहाँ पे आपको वीडियो अगर नहीं मिलता है तो वहाँ पे हम लोग फ्री कर दिए हैं वीडियो को। लेकिन देखिए वीडियो में हम पढ़ा के आपको देंगे ना, हमारी इंग्लिश इंप्रूव होगी, आपकी कोई भी इंग्लिश इंप्रूव नहीं होगी। किताब लीजिएगा, घर पर बैठ के दो दो पैराग्राफ भी पढ़िएगा तो आपका इंग्लिश इंप्रूव होगा। तो हम आपसे देखिए पैसा हम एक हज़ार दो हज़ार चार्ज नहीं कर रहे, हम आपसे तीन सौ रुपया ले रहे हैं, पाँच सौ बत्तीस पेज की किताब ही दे रहे हैं। कितना कमाते होंगे हम लोग, सौ सवा सौ रुपये में हम लोग जो है आपको पूरी चीज़ जो है डिस्पैच कर देते हैं। तो आप इस चीज़ को परचेज कीजिए, घर पर बैठिए और पढ़ाई करना स्टार्ट कीजिए। Thank you so much for watching Coherent English classes.